कर्नाटका के उडुपी कॉलेज में जिस तरीके से मुस्लिम बच्चियों को हिजाब करने से रोका जा रहा है, उसकी हम भरपूर तरीके से मजम्मत करते हैं। हमारे यहाँ इस्लाम में हिजाब कंपलसरी है और हर बच्ची, ज़्यादातर इस्लाम की बच्चियाँ हिजाब करती हैं। और उसके जवाब में जो भगवा गमछे डाल के जो लोग कॉलेज के अंदर आके उसको हिंदू मुस्लिम रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, उसकी मैं भरपूर तरीके से मजम्मत करता हूँ। और मैं कर्नाटका सरकार से और कॉलेज के प्रशासन से यह अपील करता हूँ कि अपने कॉलेज को, अपनी एजुकेशन को धर्म, जात, पात में न बंटने दें। अगर से शिक्षा में जात पात, हिंदू मुस्लिम, बुरखा और भगवा, टोपी और भगवा, इसमें बंटना शुरू हो गया तो फिर मजहब और धर्म, जात और पात ये आगे आ जाएगा और शिक्षा बहुत दूर निकल जाएगी। लिहाजा इस वक्त हिंदू मुसलमान के लड़ने का वक्त नहीं है। इस वक्त हम सब मिल के जहालत से लड़ें। जितना जितना हम जहालत से लड़ेंगे उतना उतना हमारा घर, हमारा शहर, हमारा सूबा, हमारा देश तरक्की करेगा।
देखिए, हिजाब मज़हब इस्लाम का एक अटूट हिस्सा है और ये हमारा लोकतांत्रिक अधिकार भी है कि हम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपने मज़हब पर अमल करें। लिहाजा जिस तरीके की बातें कर्नाटक के एक कॉलेज के ज़रिए से मंज़र आम पर आ रही हैं कि वहाँ कुछ बच्चियों को क्लासरूम में हिजाब पहनने की इजाज़त नहीं दी जा रही है, ये एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीक़ा है, गैर संवैधानिक तरीक़ा है। मेरा मानना है कि इस मुल्क का हर शहरी, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, ख्वाह किस भी कम्युनिटी से उसका ताल्लुक़ हो, उसको अपने मज़हब पर अमल की इजाज़त दी जानी चाहिए। और ये एक बेटी का और एक बच्ची का फंडामेंटल राइट भी है कि वो अपने मज़हब पर अगर आज़ादी के साथ अमल करना चाह रही है तो मैं समझता हूँ कि किसी को भी ये अधिकार नहीं है कि उसका ये फंडामेंटल राइट, उसका ये संवैधानिक हक उससे छीने। मेरा मानना है कि सरकार को और वहाँ की इंतज़ामिया को इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए और कॉलेज इंतज़ामिया को अपने फ़ैसले पर रिव्यू करना चाहिए ताकि किसी के भी अधिकारों का हनन न हो।